मैं तो सिर्फ सारथी हूं।
हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे चैनल Review box में आपका स्वागत है। आ, Vedaa मूवी देख के आया हूँ। ये एक्शन थ्रिलर मूवी है starring John Abraham and Sharvari Wagh. इसका जब भी ट्रेलर आया था इतना शानदार लगा था कि क्या बताए, इतना बस पे था। इसको डायरेक्ट किया निखिल आडवाणी ने, जिन्होंने डायरेक्टर डेब्यू किया था कल होना दो हज़ार तीन से, फिर बहुत जॉनर की मूवी बनाई, तो अभी अच्छी सी एक्शन पैक मूवी बना के आए हैं दोस्तों। ये मूवी का कोर क्या है, कोर बताऊं इससे पहले दोस्तों प्लीज आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, रिक्वेस्ट है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। ये राजस्थान के बाड़मेर जिले की बात है, वहां पर ऊंच नीच जात पात को दिखाया गया है। तो हाँ, ऑनेस्टली बोलूँगा ये सोशल मैसेज अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। वहाँ पर दोस्तों अगर कोई नीची निचली जाति का लड़का ऊंची जाति के लड़के से प्यार करता है और जो होता है तो बहुत प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि वहाँ पर जो नियम कानून बनाते हैं वो एक डेढ़ सौ गांव के जो एक प्रधान है, जहाँ पर रोल प्ले कर रहे हैं अभिषेक बनर्जी, तो वो बनाते हैं। और फिर यहाँ प्रॉब्लम तब आती है कि जब हमारी मेन Vedaa जो कि sharvari wagh प्ले कर रही है, तो वो एक लॉ स्टूडेंट है और बॉक्सिंग में रुचि रखती है, वो नीची जाति से है, अच्छे से दोस्तों अपने भाई के साथ, बहन के साथ, परिवार के साथ रह रही है। पर प्रॉब्लम तब आती है जब उसका भाई प्रेम करते हैं ऊंची जाति की लड़की को, और फिर दोस्तों क्या कॉन्फ्लिक्ट होते हैं। जॉन अब्राहम दोस्तों उसको बॉक्सिंग सिखाने के लिए आया होता है। जॉन अब्राहम यहाँ पर कर्नल का रोल कर रहा है, पर उसको कोर्ट मार्शल हो गया है। तो दोस्तों उसका भी एक पूरा बैक स्टोरी दिखाया है, तमन्ना भाटिया का, उसकी लव स्टोरी, फिर वो क्या होता है उसके साथ वो वगैरह। पर दोस्तों ऑनेस्टली फर्स्ट हाफ तो बहुत ही एंगेजिंग था, बहुत ही बहुत ही मजा आ गया कि नहीं अभी स्टोरी अच्छे से जा रही है। सेकंड हाफ में कहीं ना कहीं कहूँगा एक्शन हावी हो जाता है स्टोरी से, और फिर एंड बहुत ही ड्रैग किया हुआ है। तो अगर आप एक्शन लवर है तो must watch movie. John Abraham यार वो बोलते कम है, अपने एक्शन से ज़्यादा दिखाते हैं। यहाँ पर एक्शन की सिनेमेटोग्राफी और बैकग्राउंड म्यूजिक जबरदस्त है, तो मुझे अच्छा लगा कि यार अब अब हमारा जो बॉलीवुड का एक्शन है ना वो हॉलीवुड जैसा हो रहा है, मुझे ऐसा लगा। अब बाकी दोस्तों sharvari wagh, ये मूवी sharvari wagh की है, नाम ही उसका Vedaa है, तो ये ऑब्वियसली उसकी, उसकी ही मूवी होगी। बहुत ही शानदार एक्टिंग की है, मतलब हर एक इमोशन, हर एक कैरेक्टर को इतना उन्होंने जी लिया है ना कि क्या बताए। जब वो, वो दोस्तों बाल काटती है, फिर सेकंड हाफ में लगता है कि अब वो क्या करने वाले है, कैसे, तो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आ, मुझे लगता है दोस्तों डायरेक्टर के लिए हंड्रेड परसेंट हंड्रेड बहुत अच्छा काम किया है, एक्टर्स ने सभी अच्छा काम किया है। अभिषेक बनर्जी दोस्तों यार स्त्री टू में कैसा सा कॉमिक रोल कर रहा है, यहाँ पर कितना ब्रूटल रोल कर रहा है, तो यार ये is a super versatile actor, कोई दो राय नहीं है। तो एक्टिंग सभी की अच्छी है, जॉन को आप अच्छे से एक्शन अवतार में देखेंगे, पर मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि यहाँ पर जो स्क्रिप्ट लिखी गई है वो शायद इतनी अच्छी नहीं है। ये मूवी दोस्तों शायद दो घंटे पंद्रह बीस मिनट हो सकती थी और सेकंड हाफ एंगेजिंग ज़्यादा बना सकते थे। मेरे तरफ से दोस्तों इसको generous three point five star out of five.
दोस्तों ये गलत टाइम पे आ गई है, मुझे श्योरली लगता है ये कोई और टाइम पे आती तो ये अच्छी सी ऑडियंस को खींच पाती, पर दोस्तों क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये कॉमन पब्लिक के लिए बनी है, सब नॉर्मल ऑडियंस दोस्तों स्त्री टू देखने जाने वाले, फिर उनके पास दो ऑप्शन होंगे कि Vedaa देखे या फिर खेल खेल में देखे, तो मोस्ट ऑफ पब्लिक खेल खेल में शायद प्रीफर करेगी। तो कोई खुश होने के लिए कोई पैसे खर्च के मारधाड़ वाली ऐसे ही फिल्म पसंद नहीं करेगा, वो यंगस्टर होते हैं जो ऐसी मूवी पसंद करते हैं। तो अगर स्त्री टू भी एक बार देख ली, फिर बाद में वो Vedaa देखने बहुत कम लोग जाएंगे कि हर एक का बजट अपना लिमिटेड होता है ना। पर दोस्तों खैर अगर आप थिएटर में नहीं चाहते तो जब भी ओ टी टी पे आए मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा कि आप देखिए ज़रूर।